तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूं। ऊपर में आप देख सकते हैं एक प्रश्न लिखा हुआ है और इस प्रश्न को आप बहुत ही सरल तरीके से बना सकते हैं। आज मैं आपको एक बेहतरीन ट्रिक बताने वाला हूं और निश्चित रूप से इस ट्रिक को आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। बस इस ट्रिक को ध्यान से सीख लीजिएगा। ऊपर में देखिए आपको एक प्रश्न दिखाई दे रहा है, अगर पांच गाय पांच दिन में पांच लीटर दूध देती है तो दस गाय दस दिन में कितने लीटर कितने लीटर दूध देगी? ये बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। इस प्रकार के प्रश्नों को आपको बनाने का जो मैं तरीका बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। आप लोग निश्चित रूप से ए बी सी डी तो जानते हैं, A B C D E F G H. तो आपको क्या करना है, हम यहां पर लेने वाले हैं सी और डी, लगातार ये सी डी है ना, सी डी, और यहां पर हम लिख देते हैं एम, इसलिए क्योंकि एम मतलब मिल्क। अब देखिए हमें तो इसको दो बार लिखना होगा क्योंकि हमको दो प्रकार, दो प्रकार के चीज बताया गया है। तो यहां पर अगर हम सी डी एम को इस प्रकार दो बार लिख दें, चूंकि ये पहले गाय के लिए है मान लिया जाए तो इसको हम C one D one M one बोले, इसको हम सी टू डी टू और एम टू बोले, बस इसको एम टू बोलना है, बस इतना ही करना है। और आपको जो प्रश्न में कहा गया है, ठीक है, ऊपर लाइन में जो दिखाई दे रहा है उसको यहां पे लिखना है। जैसे पांच गाय पांच दिन में पांच लीटर दूध देती है, तो यहां पर हम दूसरे में चले जाते हैं। हमारे पास गाय कितना है, दस गाय, कितने दिन, दस दिन में कितने लीटर दूध देती है। तो भाई ये तो क्वेश्चन मार्क हो गया, तो इसको क्वेश्चन मार्क ही रखना है, तो इसको हम क्वेश्चन मार्क में ही लिख देते हैं, मतलब यहां पर हम लिख देते हैं क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो ये तो आपका प्रश्न बन गया, बहुत ही सरल सा। पांच और पांच क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अब आपको करना क्या है, जिसको ज्ञात करना है, जैसे मान लीजिए ये एम टू है, है ना, इसको हम इधर ले आएंगे तो ये एम टू ही है, चलो ये एम टू ही है समझो, ठीक है। ये हो जाएगा दस गुनी दस बटे पांच, कटा देंगे, कितना हो जाएगा ये पांच दूनी दस और दस को गुना करेंगे दो से, दस दूनी बीस। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सरल तरीके से हमने पता कर लिया कि अगर पांच गाय पांच दिन में पांच लीटर दूध देती है तो भाई दस गाय दस दिन में बीस लीटर दूध देगी। कई लोग क्या करते हैं, पांच, पांच गाय पांच दिन में पांच लीटर दूध देती है तो दस गाय दस दिन में दस लीटर दूध देगी, ऐसा सोचते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा कि वास्तव में इस प्रकार के प्रश्न को बनाने का जो सिंपल सा ट्रिक है ये है। और याद रखिएगा, अगर दस गाय की बात करें तो दस गाय दस दिन में कितने लीटर दूध देगी, बीस लीटर दूध देगी। निश्चित रूप से छोटा प्रश्न है लेकिन बहुत ही उपयोगी है, तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।